Hi guys, welcome you all once again to our channel funtechni training. Guys, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि bearish engulfing pattern के बारे में इंट्राडे के लिए। Bearish engulfing pattern एक स्ट्रॉन्ग पैटर्न होता है intraday trading करने के लिए, लेकिन इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि इसको किस तरीके से स्कैन करें, किस तरीके से ट्रेड करें, कहाँ पे इसको ट्रेड नहीं करना है, कौन सा टाइम के बाद आपको ट्रेड लेना है, कौन सा टाइम के बाद आपको ट्रेड नहीं करना है, ये सारा चीज़ें इस वीडियो में हम जानेंगे। Then only bearish engulfing को ट्रेड करते हुए आपका एक्यूरेसी बढ़ेगी and you will get more profit. तो सबसे पहले bearish engulfing आपको तो मालूम होगा कि किस तरीके से एनगल्फिंग होता है, कैंडल क्या है, किस तरीके से फॉर्मेशन होता है, लेकिन इसका लोकेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। लास्ट टाइम मैंने स्विंग ट्रेडिंग करने के लिए engulfing pattern को किस तरीके से स्कैन किया जाए वो मैंने वीडियो में बताया था। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखे तो हमारा चैनल पे जाके आप सर्च कर सकते हो bearish engulfing pattern या फिर बुलिश engulfing pattern, तो आप वो वीडियो भी चेक कर सकते हो। लेकिन आज हम इंट्राडे, क्योंकि ये हाई डिमांड वीडियो थी, तो इंट्राडे के लिए किस तरीके से बनाना है मैं आज इस तरी-, इस वीडियो में बताने वाला हूँ। एकदम स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस जानेंगे। ये इंडिया मार्ट का चार्ट है। अभी यहाँ पे आप देख सकते हो कि bearish engulfing pattern बना हुआ है, लगभग ये ग्यारह बजे का, लगभग ये दस बजे में engulfing pattern बना हुआ है। अगर आप इस तरी-, इस स्टॉक को इसी टाइम पे आइडेंटिफिकेशन कर पाते, ओके, और यहाँ पे सेल करते तो you can take एक very good profit of one S to two risk to reward. लेकिन इस तरीके के स्टॉक को किस तरीके से आइडेंटिफिकेशन करें, सबसे पहले मैं सारी चीज़ें को डिलीट कर लेता हूँ, ओके, और यहाँ पे एक मार्क कर लेता हूँ, ये और ये, ये दोनों कैंडल का टोटल रेंज है, ओके। यहाँ पे आप देख सकते हो engulfing pattern के लिए मैं आप engulfing pattern का जो स्टेप्स है मैं यहाँ पे करके बताऊंगा इस स्कैनर के थ्रू, तो आप इस चीज को देख सकते हो। तो सबसे पहले एंगल्फिंग करने के लिए ये कैंडल कौन सा होना चाहिए, ग्रीन होना चाहिए, और ये दूसरा कैंडल जो करंट कैंडल है ये कौन सा होना चाहिए, रेड होना चाहिए। ये तो, तो ये, ये फर्स्ट कंडीशन है। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे जो लेटेस्ट कैंडल है इसको हम क्या बोलते हैं, जीरो कैंडल, और प्रीवियस कैंडल को chartink में हम माइनस वन you know दर्शाते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, लेटेस्ट कैंडल का ओपन क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन क्लोज, ओके। तो यहाँ पे लेटेस्ट कैंडल पाँच मिनट टाइम फ्रेम हम पाँच मिनट टाइम फ्रेम में हम कर सकते हैं। आप इसको कोई भी टाइम फ्रेम चेंज कर सकते हो अकॉर्डिंगली, लेकिन intraday trading करने के लिए five and fifteen minute is the best time frame, okay. तो लेटेस्ट कैंडल का ओपन ग्रेटर देन क्लोज होना चाहिए, तभी तो ये रेड कैंडल बनेगा ना, ठीक है। अभी इसको मैंने जस्ट कॉपी कर लिया और, और यहाँ पे क्या है, प्रीवियस कैंडल, यानी कि प्रीवियस कैंडल का ओपन क्या होना चाहिए, लेस देन होना चाहिए क्लोज से, यानी कि ग्रीन कैंडल होना चाहिए। आप यहाँ पे क्लोज ग्रेटर देन ओपन लिखो या फिर ओपन लेस देन क्लोज लिखो, दोनों सेम चीजें हैं। ओके, और मैं यहाँ पे एक चीज ऐड कर देता हूँ कि लेटेस्ट का जो क्लोजिंग प्राइस है ये ग्रेटर देन सौ रुपीज होना चाहिए। और यहाँ पे stock passes all of the below filters in cash segment, इसको फ्यूचर कर लो क्योंकि हमको वही स्टॉक करना है, वही कैश स्टॉक को ट्रेडिंग करना है जो कैश स्टॉक ऑलरेडी ट्रेडिंग कर रहे हैं कहाँ पे, फ्यूचर में। फ्यूचर सिलेक्ट करने से सिर्फ और सिर्फ वही स्टॉक आएगा जो फ्यूचर में भी ट्रेडिंग होते हैं। तो इसको हम ऊपर ले लेते हैं। ओके, तो ये ग्रीन हो गया, ये रेड हो गया। अभी एनगल्फिंग कर रहा है, इसका मतलब क्या है, इसका जो हाई है प्रीवियस जो कैंडल है उससे हाई से ज्यादा है, और इसका जो लो है प्रीवियस का जो लो है उससे क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। तो वही लिख लेते हैं यहाँ पे, करंट कैंडल का high greater than previous candle high. तो करंट कैंडल के लिए हम यहाँ पे लेटेस्ट रहेगा और प्रीवियस कैंडल का हाई के लिए हमारा यहाँ पे माइनस वन रहेगा, है ना। और ये जो लो है नीचे होना चाहिए, तभी तो ये एनगल्फिंग करेगा ना। अभी इसको फिर से कॉपी कर लेते हैं। करंट कैंडल का जो लो है less than previous candle low, बराबर। ये चार कंडीशन हो गया। लेकिन ये जो कैंडल एनगल्फिंग कर रहा है ये कैंडल एक सॉलिड कैंडल होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे बहुत बड़ा विक बन गया, नीचे भी बहुत बड़ा बहुत बड़ा विक बन गया और यहाँ पे एक छोटा सा कैंडल है, यानी कि एक हेल्दी कैंडल होना चाहिए, प्रॉपरली एनगल्फिंग करना चाहिए। तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, इसका मतलब इसका मोस्ट ऑफ द पर्सन, इसका मतलब इसका मोस्ट ऑफ द पर्सन क्या होना चाहिए, हाई लो तो होना चाहिए, लेकिन मोस्ट ऑफ द पर्सन एक बॉडी होना चाहिए। यानी कि एटलीस्ट हम यहाँ पे क्या करेंगे कि सिक्सटी परसेंट कैंडल का क्या होना चाहिए, बॉडी होना चाहिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ब्रैकेट को यूज करेंगे, bracket high minus low. Current candle के लिए इसको फाइव मिनट टाइम फ्रेम सेलेक्ट करते हैं और लेटेस्ट ये जीरो जीरो रहेगा। High minus low into point six, अभी जीरो पॉइंट सिक्स का मतलब क्या है, सिक्स बाई टेन, यानी कि सिक्सटी परसेंट। हाई माइनस लो का सिक्सटी परसेंट कम होना चाहिए बॉडी से, यानी कि यानी कि जो बॉडी है वो सिक्सटी परसेंट से ज्यादा होना चाहिए कैंडल का, सिंपल सा मतलब है। तो ये बॉडी बना लेते हैं, तो ब्रैकेट फिर से यूज करेंगे क्योंकि करंट कैंडल रेड कैंडल है, तो इसीलिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, ओपन माइनस क्लोज। यहां तक सबको क्लियर है। हमने तीन स्टेप किया है। सबसे पहले कौन सा ग्रीन कैंडल कौन सा रेड कैंडल होना चाहिए वो आइडेंटिफिकेशन कर लिए। हाई ऊपर होना चाहिए और लो नीचे होना चाहिए प्रीवियस कैंडल के कंपैरिजन में, ये भी हम लिख लिए। अभी हम यहाँ पे लिख रहे हैं कि बॉडी भी तगड़ा चाहिए, ठीक है। अभी इसको रन करते हैं, देखते हैं कितना स्टॉक्स आता है और यहाँ पे सेव कर लेते हैं bearish engulfing For intraday fund technique. Okay, तो गाइज इस स्कैनर को मैं अभी थोड़ा सा सेव कर लेता हूँ। अभी और भी कंडीशन हम यहाँ पे ऐड करेंगे, लेकिन मैं अभी यहाँ पे सेव कर लेता हूँ, प्राइवेट नहीं रखूंगा क्योंकि ये स्कैनर मैं आपको शेयर करूंगा। ये स्कैनर का लिंक आपको टेलीग्राम पे ही शेयर किया जाता है और वहाँ पे सारे जो स्कैनर मैं यहाँ पे बना के आपको दिखाता हूँ वो वहाँ पे मैं शेयर करता हूँ। तो अगर आपको टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन करना है तो टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप वहाँ पे जाके ज्वाइन कर सकते हो। अगर वहाँ पे नहीं होता है तो टेलीग्राम पे आप funtechni training सर्च करोगे तो वहां पे आपको चैनल का लिंक मिल जाएगा। ओके, तो इसको सेव कर लेते हैं। ठीक है, कैंडल स्टिक ये सेव हो चुका है, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो कि बहुत सारा एनगल्फिंग कैंडल बन रहा है। ये लगभग engulfing pattern, ये सारे चीजें बन चुके हैं। ओके, तो ये engulfing pattern बन चुका है इंट्राडे के लिए, लेकिन यहाँ पे आपको देख सकते हो बहुत सारा you know candle बना हुआ है। आपको हर एक कैंडल को दिन में बीस तीस बनते हैं, आपको हर एक स्कैनर को, हर एक ट्रेड को लेना नहीं होता है। अभी bearish engulfing क्या है कि रिवर्सल, स्ट्रॉन्ग रिवर्सल पैटर्न है। अगर इसका अच्छा रिस्क टू रिवार्ड हमें चाहिए तो हमें ये अप ट्रेंड के बाद, क्योंकि ये रिवर्सल पैटर्न है तो ये एक अप ट्रेंड के बाद जब हमको ये दिखे तभी अगर हम सेल करते हैं then we will get high risk to reward. Okay, तो अप ट्रेंड का मतलब क्या है कि ये जो हाई बन रहा है, पिछले जितना भी कैंडल का हाई है वो सबसे ज्यादा होना चाहिए। पूरा दिन का जितना भी कैंडल बन रहा है उससे ज्यादा होना चाहिए। पूरे दिन में कितना कैंडल बनता है? सेवेंटी फाइव कैंडल पांच मिनट का बनता है। ओके, तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, बड़ा बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेप है, इसका लोकेशन अभी हम ट्रैक कर रहे हैं कि लोकेशन हमारा कहाँ पे होना चाहिए, कि करंट कैंडल का जो हाई है क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए, ग्रेटर देन होना चाहिए। किससे, यहाँ पे आपको मैक्सिमम फंक्शन यूज करना है। मैक्सिमम यहाँ पे लिखो, किससे, कहाँ से लेकर माइनस वन से लेकर, कंपैरिजन कर रहा है अभी करंट कैंडल का हाई को प्रीवियस कैंडल से लेकर कितना कैंडल तक, सेवेंटी फाइव कैंडल तक। ये सेवेंटी फाइव नंबर इसलिए है क्योंकि पूरे दिन में सेवेंटी फाइव कैंडल होते हैं। अगर ये कैंडल का सेटअप दिन के बारह बजे भी बन रहे हैं तो वो वहां से सेवेंटी फाइव कैंडल का कैलकुलेशन करेगा कि वहां से सेवेंटी फाइव कैंडल का कंपेरिजन पर ये हाई ऊपर होना चाहिए। तो यहाँ पे हमने ग्रेटर देन यूज किया, सेवेंटी फाइव कैंडल का क्या होना चाहिए, हाई, सेवेंटी फाइव कैंडल का हाई से ये ऊपर होना चाहिए। कौन सा, करंट कैंडल का हाई। अभी जैसे हम यहाँ पे सर्च करते हैं तो जितना भी बहुत सारा स्टॉक्स जो यहाँ पे दिख रहा था ये सब चीजें वैनिश हो गए। They are the useless fellows, we only need this stocks. Okay, यहाँ पे इसको फिर से सेव कर लेते हैं भाई। चलो तो ये सेव हो गया। ओके, मैं अभी स्टॉक नहीं दिखाता हूँ, स्टॉक तो देखेंगे, चलो देखते देख लेते हैं कौन सा कौन सा स्टॉक्स आ रहा है। अभी अभी ये पूरा फाइन ट्यून करने वाले हैं, ठीक है। आप बेसिक टेक्निकल में तो ये सकते हो कि bearish engulfing रिवर्सल पैटर्न है, लेकिन इसको लोकेशन, इसका you know trade करने के तरीका प्रॉपरली स्कैनर के थ्रू मैं आपको देने वाला हूं, तो ध्यान से देखिए फिर से। अभी यहाँ पे कुछ स्टॉक्स आ गया, अमर राजा बैटरी एंड यहाँ पे कौन सा अंबुजा सीमेंट, मैं यहाँ पे अमर राजा का भी ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखिए अमर राजा, कहाँ पे बना था अमर राजा? 935 को ना, 935 को। ये देखो एंगल्फिंग किया प्रॉपरली, इस कैंडल को एंगल्फिंग किया और हाई भी बराबर ऊपर बन रहा है। पिछले 75 कैंडल का जो रेंज है, अभी देखो यहाँ, यहाँ से लेकर 75 कैंडल का वो कैलकुलेशन कर रहा है यहाँ तक, तो उस हाई से ये हाई ऊपर है, ठीक है। तो बराबर जो भी सारा कंडीशंस है हमारे पास, हमको जो चाहिए था वो हमें मिल गया। लेकिन आपको कहाँ पे ट्रेड नहीं करना होता है, आपको ट्रेड, अच्छा कई बार ट्रेडर्स क्या यूज करते हैं कि इसका जो ओपन भी है इस क्लोजिंग से ऊपर होना चाहिए, लेकिन आप इस चीज को डेली टाइम फ्रेम में कर सकते हो, क्योंकि डेली टाइम फ्रेम में गैप अप ओपन होता है और वहां से प्राइस अगर रिजेक्शन होता है तो डेफिनेटली ये जो ओपन है प्रीवियस ओपन से क्लोजिंग से ऊपर होता है। लेकिन लाइव मार्केट में जब प्राइस चालू हो रहा होता है, जहां पे एक कैंडल क्लोज होता है दूसरा कैंडल वहां से ओपन होता है, okay, until unless there is a very big news, okay. इसीलिए तो हम ये कंडीशन को यहाँ पे लिखेंगे नहीं, लिखेंगे तो क्या होगा, स्टॉक कोई भी स्टॉक नहीं दिखेगा, ठीक है। अभी यहाँ पे कैंडल भी मिल गया और यहाँ पे लोकेशन भी सेट हो चुका है। अभी आपको कौन सा टाइम फ्रेम के कौन सा टाइम के बाद ट्रेडिंग करना है, देखो शुरुआत का जो दो कैंडल है आप इसको अवॉइड कर लो, यानी कि अगर ये ग्रीन कैंडल बन रहा है और ये एक ही सेकंड कैंडल ही उसको एंगल्फिंग कर रहा है, हमको वो नहीं करना है, ठीक है। हमको ऐसा वाला स्टॉक नहीं चाहिए, एटलीस्ट दो कैंडल बनना चाहिए तभी एंगल्फिंग करे, दो कैंडल बनना चाहिए तभी एंगल्फिंग करे और सेल मारेंगे, ओके। इसीलिए तो फास्ट कैंडल को हमको नहीं करना चाहिए, यानी कि जो करंट कैंडल है, और कभी-कभी ये भी स्टॉक्स आ जाता है, अगर ये मान लेते हैं कि ग्रीन कैंडल है, प्रीवियस डे का लास्ट कैंडल ग्रीन कैंडल है और आज का फास्ट कैंडल भी रेड कैंडल हो जाता है, तो आपका क्या हो जाता है, यहाँ पे देखो ये 75 कैंडल से ऊपर भी होता है और ये एंगल्फिंग कर रहा होता है, लेकिन आपको ऐसा स्टॉक का अवॉइड करना होता है, ओके, क्योंकि दिन का फास्ट कैंडल आप इसको अवॉइड कर लो, ठीक है। तो उसको अवॉइड करने के लिए यानी कि करंट कैंडल का high is not equals to current candle का high is not equals to day का फास्ट कैंडल। डे का फास्ट कैंडल के लिए क्या लिखेंगे, इक्वल्स टू, ये देखो equals to one, equals to one का मतलब क्या है, फास्ट कैंडल, डे का फास्ट कैंडल कर, यानी कि करंट कैंडल फास्ट कैंडल नहीं होना चाहिए। I do not want current candle second candle भी नहीं होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे अगर ग्रीन बन रहा है और यहाँ पे ही रेड बन जाता है वो भी हमको नहीं चाहिए, यानी कि सेकंड कैंडल नहीं होना चाहिए। इसका मतलब सेकंड कैंडल, यानी कि current candle is not equal to second candle. इसको सेव कर लो, रन भी कर सकते हो, सेव हम सेव करते हैं स्टेप बाय स्टेप। अभी देखते हैं कौन सा स्टॉक है, अभी और दो तीन स्टॉक चले गए, ओके। ये अंबुजा सीमेंट भी है, मैं आपको अंबुजा सीमेंट का थोड़ा लोड कर लेता हूं, देख लेते हैं Ambuja cements. See bravo, can you see here, बढ़िया सा कैंडल है ये और इसको प्रॉपरली एंगल्फिंग किया और यहां से सेल हुआ, very good risk to reward, okay, ठीक है। और अमर राजा बैटरी आप देख सकते हो, अमर राजा बैटरी भी यहाँ पे है, यहाँ पे हुआ एंगल्फिंग किया, बढ़िया सा। ओके, अभी यहाँ पे क्या कंडीशन ऐड कर सकते, तो ओवरबॉट जोन पे होना चाहिए। इसके साथ साथ आप एक और कंडीशन ऐड कर सकते हो, क्या है वो है आरएसआई। यहाँ पे देखो सारी चीजें प्राइस एक्शन है। इसको रिवर्सल पैटर्न को स्ट्रॉन्ग करने के लिए डाइवर्जेंस यूज करो। डाइवर्जेंस कैसा है, price making higher high, RSI making lower high, वो भी यूज कर सकते हो। और आरएसआई जब भी ओवरबॉट जोन पे हो वो भी आप यूज कर सकते हो। यानी कि, यानी कि वो जो एरिया है, ठीक है, वो एरिया एक ओवरबॉट जोन होना चाहिए। आरएसआई ओवरबॉट जोन कहाँ पे होता है, 70 के ऊपर। ओवरबॉट जब भी हो जाता है तो क्या होगा, तो सेलिंग ही होगा ना। जहां पे ओवरबॉट हो जाता है तो उसके बाद तो सेलिंग होगा ना, और पैटर्न भी कंफर्म कर रहा है। तो वो जो लोकेशन है 8-10 कैंडल का, वहां पे आरएसआई कहीं ना कहीं ओवरबॉट जोन पे होना चाहिए। तो उसके लिए हम यहाँ पे ये लिखेंगे कि पिछले 8-10 कैंडल का आरएसआई एटलीस्ट 70% के ऊपर होना चाहिए। ओके, कोई भी कैंडल हो चलेगा। तो यानी कि पिछले यहाँ पे मैक्सिमम फंक्शन यूज करो और यहाँ पे लेटेस्ट रखो। पिछले 10 कैंडल का जो आरएसआई है क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन होना चाहिए 70। तो यहाँ पे इसको सेव कर लो, ठीक है। वैसे तो स्कैनर आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आपको देखो ये सारे जो स्टॉक्स है ये सारे कंडीशन फुलफिल कर रहे हैं, इसलिए अभी 2-3 कंडीशन में कुछ चेंजेस नहीं हुआ। लेकिन लाइव मार्केट में आपको ये कंडीशन अगर ऐड किए होंगे तो अगर कोई स्टॉक ये फुलफिल नहीं कर रहा है तो स्टॉक आपको दिखाएगा नहीं। कोई भी कैंडल तो आरएसआई 70 के ऊपर होना चाहिए। और यहाँ पे मान लेते हैं कि bearish engulfing बन गया और एक ही कैंडल पे मान लेते हैं कि पूरा यहाँ तक आ गया और आपका सारे कंडीशन 70 के ऊपर है, ग्रीन कैंडल है, रेड कैंडल है, हाई भी ऊपर है, लो भी नीचे है। लेकिन यहाँ पे टाइमिंग भी दो कैंडल के बाद आता है, लेकिन ये कैंडल बहुत बड़ा बन जाएगा अगर ये यहाँ तक आ जाएगा, यानी कि यानी कि क्योंकि यहाँ पे अगर हम सेल करते हैं तो हमारा रिस्क टू रिवार्ड कम बनेगा, मूवमेंट कम हो जाएगा, क्योंकि एक ही कैंडल पे ऑलरेडी मूवमेंट दे चुका है। इसीलिए हमें तो अरे क्या होगा अगर यहाँ पे आरएसआई, अगर यहाँ पे कैंडल भी नीचे आएगा तो इस कैंडल का आरएसआई भी तो नीचे आएगा। तो एटलीस्ट ये मान के चलो कि इस कैंडल का जो आरएसआई, करंट कैंडल का जो आरएसआई है 50 से ज्यादा होना चाहिए। ओके, 50 से ज्यादा होना चाहिए, समझ रहे हो, 50 से ज्यादा क्यों मैं बोला। ओके, मैं इसको सेव कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये कंडीशन सारे होंगे, तो ये सारा कंडीशंस हो गया, तो ये बन गया प्रॉपरली bearish engulfing candle. अभी यहाँ पे एक और स्टॉक है, देखो क्रॉम्पटन, ये मैंने ऑलरेडी यहाँ पे ऐड किया है क्रॉम्पटन, ठीक है, आप देख सकते हो क्रॉम्पटन सुपर मूव। तो अभी जैसे ही ये स्टॉक्स देखो, अभी इसको ट्रेड कैसे करना है, जैसे ही कैंडल बन जाता है, अभी कुछ टिप्स मैं बता रहा हूं इसको सक्सेसफुली ट्रेड करने के लिए। आपको क्या करना होता है कि जैसे ही कैंडल बन जाता है तो आपको क्या करना है, अभी ये स्टॉक देखो, ये क्रॉम्पटन में भी बढ़िया अच्छा मूवमेंट दे देता है और इसका रिस्क रिवार्ड 1:2 होगा, सेल एंट्री इसी लो के नीचे होगा और स्टॉप लॉस हाई के ऊपर रहेगा, 10 पैसा 20 पैसा रख सकते हो और 1:2 का रिस्क रिवार्ड मिनिमम आप ले सकते हो या फिर मार्केट क्लोज होने तक ले सकते हो target. Okay, 1:2 is the very good risk to reward. यहाँ पे अभी यहाँ पे इंडिया मार्ट भी आया था, अंबुजा सीमेंट दिखाया मैंने आपको, और इंडिया मार्ट का जो स्टॉक्स है यहाँ पे है, देखो 945 में इंडिया मार्ट। तो ये चार स्टॉक मैंने अभी ऐड किया है। अभी रिसेंटली एक स्टॉक्स भी यहाँ पे दिख रहा था, हाँ टू टू फिफ्टी को, वन थर्टी को, तो ऐसा वाला स्टॉक को आपको करना है कि नहीं करना है, ठीक है। देखो ये engulfing pattern है, स्ट्रॉन्ग रिवर्सल पैटर्न। अभी अगर ये स्टॉक 12 बजे के बाद आता है ना, उसको अवॉइड कर लो ट्रेडिंग करने के लिए, क्योंकि वहां पे आपको टाइम नहीं मिलेगा। थ्री ओ क्लॉक तो आपको थ्री ट्वेंटी तक आपको ट्रेड लेना होता है, ओके, और 12 बजे के बाद ट्रेड आता है, 2-3 घंटा मिलता है, वहां पे ज्यादा मूवमेंट नहीं हो पाएगा, वहां पे रिस्क टू रिवार्ड मूवमेंट नहीं, रिस्क टू रिवार्ड सही से नहीं मिल पाएगा। तो कोशिश करो कि 12 बजे के बाद उसको अवॉइड करो। 12 बजे का स्टॉक को अवॉइड करने के लिए क्या करना पड़ेगा कि अलर्ट को किस तरीके से सेटअप किया जाता है, उसके लिए मैं ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हूँ, आप इसको देख सकते हो। नहीं तो अलर्ट आ भी जाए आपको कोई दिक्कत नहीं, आपको करना नहीं है ना। यानी कि आपको ट्रेडिंग करना होता है नाइन ट्वेंटी फाइव के बाद, नाइन ट्वेंटी फाइव के बाद 12 बजे के पहले पहले। वहां पे 12 बजे के पहले पहले आने से क्या होता है कि you have sufficient time, you are giving sufficient time to move in favour of your trade. Okay guys, तो अभी ये स्कैनर को मैं सेव कर लेता हूं अभी, और ये स्कैनर का लिंक मैं टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर लूंगा, आप वहां पे जाके कॉपी कर सकते हो, सेव कर सकते हो। कॉपी करने के बाद प्राइवेट कर सकते हो। और मैंने जो बताया आपको टाइमिंग बता दिया, और यहाँ पे किस कंडीशन में अवॉइड करना है वो भी बता दिया। हाँ, एक और चीज़ है, अगर यहाँ पे इसका कैंडल का जो जनरली हमने जो कंडीशन डाल दी वो कंडीशन के हिसाब से वो कंडीशन मैच नहीं होगा, लेकिन यहाँ पे क्या होता है ना, कभी कभी कैंडल 3-4 गुना बड़ा हो जाता है। किस कैंडल से? ग्रीन कैंडल से। ओके, उस कंडीशन में आपको अवॉइड करना होता है। मैं यहाँ पे डाल देता हूँ bracket high minus low minus low, ठीक है, इसको 5 मिनट कर लेते हैं, यानी कि high minus low divided by 3 is less than high minus low. ऐसा करने से क्या होगा कि आपको अगर कैंडल 3 गुना ज़्यादा है ऐसा वाला शेयर्स आपको नहीं आएगा, 3 गुना ज़्यादा है तो ऐसा वाला शेयर आपको नहीं आएगा। देखो यहाँ पे, ओके, जनरली क्या है, क्योंकि हमने आरएसआई का you know क्योंकि प्राइस अगर नीचे आएगा तो आरएसआई भी नीचे आएगा ना, तो आरएसआई का यहाँ पे ऑलरेडी हमने फिल्टर लगा चुके हैं, एटलीस्ट 50 के ऊपर ज़्यादा होना चाहिए, लेकिन फिर भी इन केस ऐसा कंडीशन अपीयर हो जाता है तो आपको वो अवॉइड करना होता है, इसलिए मैंने यहाँ पे आपको ऐड करके दे दिया। चलो इसको सेव कर लेते हैं। इसका मतलब क्या है, मान लेते हैं कि इसका रेंज हो गया 30, ओके, करंट कैंडल का, और इसका रेंज हो गया मान लेते हैं कि 9, ठीक है, तो 9 इंटू थ्री कितना होता है, 27 होता है, और 3 गुना से इसका मतलब करंट कैंडल 3 गुना से ज़्यादा है, ओके, तो हम वो, हमें वो नहीं चाहिए, इसीलिए हम क्या करेंगे, मान लेते हैं कि ये 30 का जो रेंज है 30 डिवाइडेड बाय 3, 30 डिवाइडेड बाय 3 कितना होता है, 10 होता है ना, यानी कि ये जो 10 है कम होना चाहिए प्रीवियस कैंडल से। इसका मतलब क्या है, इसका वैल्यू 11, 12, 15, 20 कुछ भी हो। ओके, समझ रहे हो। इसको मैं सेव कर लेता हूं और ये देखिए, तो आप यहाँ पे बैक टेस्ट कर सकते हो, पूरा 3 वीक का बैक टेस्ट करो और जो भी स्टॉक्स आते हैं में अगर properly risk to reward book करते हो, यानी कि 10 में से 6 to 7 trade will be in your favour. Okay guys, मैंने आपको पूरा बता दिया कि किस तरीके से आपको करना है। अगर इसका एक्यूरेसी और भी बढ़ाना चाहते हो उसके लिए बॉलिंजर बैंड भी यूज कर सकते हो, आरएसआई डाइवर्जेंस का भी देख लेना। ओके, डाइवर्जेंस बन रहा है क्या, और आरएसआई का कंडीशन तो मैं यहाँ पे ऑलरेडी ऐड कर चुका है, अगर ओवरबॉट जोन में होना चाहिए एटलीस्ट। ओके, तो वहाँ पे एक्यूरेसी आपका और भी बढ़ सकता है। ओके, तो आप अपना जो कंडीशन है यहाँ पे नीचे ऐड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, कस्टमाइज करके। ज़्यादातर लोगों का केसेस स्कैन करते हैं यहाँ तक, ये 4 कंडीशन हो गया तो हो गया, नहीं ऐसा नहीं है, आपको ये कंडीशन ऐड करने ही होंगे अगर आपकी एक्यूरेसी बढ़ाना है और जो नॉइज है अगर उसको अवॉइड करना है तो, ठीक है। ओके गाइस, तो आज के इस वीडियो में इतना ही। I will see you in the next video. Channel को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट में बताइए आपको ये एजुकेशनल कंटेंट कैसा लगा और हमारे साथ जुड़े रहिए। Thank you so much.